Happy Independence Day. But are we really independent? Do you think we are independent? Do you think we are free? आज के इस वीडियो में हम किसी टॉपिक, किसी लेक्चर के बारे में डिस्कस नहीं कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में एक क्वेश्चन मार्क है, किस पर? तो फिफ्टींथ अगस्त पर हैप्पी इंडिपेंडेंस डे जो हम विश करते हैं, इस स्वतंत्रता दिवस पर एक क्वेश्चन मार्क है, एक सवाल है इस पे। Do you think we are really free? क्या ये इंडिपेंडेंस डे है जब आज़ादी के अठहत्तर साल के बाद एक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एक फीमेल रेजिडेंट को सेक्सुअली असॉल्ट करके, रेप करके, ब्रूचुअली उनका मर्डर कर दिया जाता है, और इसके बाद बजाय इसके अगेंस्ट कोई एक्शन लेने के कॉलेज अथॉरिटी और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ये कोशिश करती है कि इसे सुसाइड का रूप दे दिया जाए, इसे आत्महत्या का रूप दे दिया जाए। और इसके साथ साथ वहाँ के जो प्रिंसिपल, उनका इतना घटिया और इतना इलॉजिकल स्टेटमेंट आता है। इन सब के बाद भी, भी do you think that we are free? क्या ये आज़ादी है? But extremely sorry, from my point of view this is independence but not for us. ये किसके लिए है? तो ये इंडिपेंडेंस, ये स्वतंत्रता सारे के सारे terrorist, criminals, rapist, sexual assaulters, psychopaths और our beloved politicians के लिए है, क्योंकि उनको, उनके लिए तो सब चंगा चल रहा है, सब बहुत बढ़िया चल रहा है, all good according to them. Doctor Moumita Debnath, RG Kar medical college Kolkata की एक सेकेंड ईयर की फीमेल पीजी रेजिडेंट। ये रेजिडेंट क्या होता है? हॉस्पिटल्स में रेजिडेंट डॉक्टर्स उन्हें कहते हैं जो अपना एमबीबीएस कंप्लीट करके मास्टर्स की पढ़ाई करते हैं, एमएससी एमडी करते हैं, और वो तीन साल तक हॉस्पिटल के ही रेजिडेंट होते हैं। तीन साल तक उनका घर वो हॉस्पिटल ही होता है, उनका लाइफ पेशेंट्स ही होते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं। देयर इज़ नो लीव, कोई छुट्टी नहीं होता, कोई वीकेंड नहीं होता, कोई संडे नहीं होता। ट्वेंटी फोर बाई सेवन, चौबीस घंटे सातों दिन वो हॉस्पिटल में ही रहते हैं, आपके लिए ही रहते हैं, आपके जैसे पेशेंट्स के लिए ही रहते हैं, ताकि आपका लाइफ बेटर कर सके। और बदले में उन, बदले में उन्हें क्या मिलता है? Rape, murder, physical violence, sexual violence, mental torture, बस यही सब। सेम dr maumita debnath एक फीमेल पीजी रेजिडेंट थी। After a long duty of 36 hours, 36 घंटे के लॉन्ग शिफ्ट के बाद वो डिनर करती हैं अपने जूनियर्स के साथ, डिनर करके जाती हैं रेस्ट करने। After a long shift of 36 hours dinner करके वो जाती हैं रेस्ट करने रात के दो बजे, और बस वही कहानी शुरू हो जाती है। लगभग तीन से पाँच बजे के आसपास आ, उनका सेक्सुअली टॉर्चर होता है, उनका मर्डर कर दिया जाता है, और फिर जो मर्डरर है, जो रेपिस्ट है, वो बिंदास जाकर पुलिस के बैरक में आराम से चिल मारकर सो जाता है। Is it possible without any involvement of authority? क्या ये सवाल नहीं है? इसके बाद हॉस्पिटल अथॉरिटी की तरफ से उनके फैमिली को कॉल किया जाता है और कॉल करके बोला जाता है कि your daughter has done suicide, आपकी बेटी ने सुसाइड कर लिया है। सबसे पहला जो इस केस को बदलने का, इस केस को दबाने का जो कोशिश था, ये फर्स्ट कॉल से ही कोशिश किया जा रहा था कि इसे हम दबा दें, इसे हम सुसाइड का रूप दे दें।
फैमिली को को बताया गया कि आपके बेटे ने सुसाइड कर लिया है। जब फैमिली वहाँ पर पहुँची, फैमिली को बॉडी भी नहीं दिया जा रहा था। लगभग 12 से 15 घंटे के वेट करने के बाद, रोने गिड़गिड़ाने के बाद फैमिली को डॉक्टर मोमिता का बॉडी दिया गया। सोचिए, लगभग 12 से 15 घंटे के बाद, वो भी बहुत रोने गिड़गिड़ाने के बाद, ये बॉडी सौंपा गया फैमिली को। आपके अंदर अगर हिम्मत है तो आप जाकर उनका ऑटोप्सी रिपोर्ट पढ़ो। मुझे यहाँ बोलते हुए मेरी रूह कांप जाएगी। आप उनका ऑटोप्सी रिपोर्ट पढ़ो। सेमी न्यूड बॉडी मिला, multiple semen inside the female patient, inside the victim, इसके साथ साथ genital torture, physical torture, eyes from the blood, आंखों से खून आना, पूरा फेस पर, लिप्स पर, टंग पर खून, ब्लीडिंग, पूरे बॉडी पर स्क्रैच मार्क्स, फेस पे scratch marks, hyoid bone, pelvic bone का फ्रैक्चर हो जाना। ये बोलते हुए मेरी रूह कांप जा रही है। आप एक बार पढ़ो अगर हिम्मत है आपके अंदर तो इसे पढ़ो और इसके ऊपर आवाज़ उठाओ, क्योंकि जब तक आवाज़ नहीं उठाओगे तब तक ये गवर्नमेंट, ये एडमिनिस्ट्रेशन ऐसे ही पपेट बन के सब कुछ देखते रहेंगे। और इन सब के बाद भी जो वहाँ के प्रिंसिपल हैं, प्रिंसिपल का स्टेटमेंट आता है कि डॉक्टर उस टाइम सेमिनार हॉल में क्या कर रही थी। अब अगर 36 घंटे के ड्यूटी के बाद आदमी अगर रेस्ट करने जा रहा है, उस पर भी क्वेश्चन मार्क है कि वो डॉक्टर वहाँ कर क्या रही थी, बजाय इसके कि आप जाकर विक्टिम को सॉरी, बजाय इसके आप जाकर जो कल्प्रिट है उस कल्प्रिट को पकड़ो, उसके उसके अगेंस्ट एक्शन लो। आप ये बोल रहे हो कि वो विक्टिम वहां पर कर क्या रही थी। Is it true? ये क्या मतलब कि ये क्या इस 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 स्टेटमेंट के पीछे लॉजिक क्या है? It is completely logicless statement. और सिर्फ इतना ही नहीं, ऐसे मेंटेलिटी के लोग लोग हैं। इसके साथ साथ वहाँ पर हॉस्पिटल में एविडेंसेस को टैम्पर किया जा रहा है, सारे के सारे सबूत को मिटाने का कोशिश किया जा रहा है। अभी आज 15 अगस्त है, कल रात 12 बजे, कल रात भर वहाँ पर और अलग अलग पॉलिटिशियंस, अलग अलग पॉलिटिकल पॉलिटिकल पार्टीज़ के बहुत सारे आ, लोग वहाँ पर जाकर एविडेंसेस को वापस से मिटाने का कोशिश कर रहे हैं, मारपीट कर रहे हैं, असॉल्ट्स कर रहे हैं, फिजिकल असॉल्ट्स कर रहे हैं वहाँ के जो बचे हुए रेजिडेंट्स हैं, जो प्रोटेस्टर्स हैं, जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं उनके साथ। और इस टाइम में so called activist, so called feminist, जो भी सो कॉल्ड यूट्यूबर्स हैं जो कि इस पर सोशल इश्यूज पर बनाते हैं, डिक्टेटरशिप डिक्टेटरशिप करते हैं, उनके पास अभी एक शब्द नहीं है बोलने को। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई फायदा नहीं है, कोई पैसा नहीं मिल रहा ना उन्हें, कोई पैसा नहीं मिल रहा, तो इसलिए अभी कोई नहीं बोलेगा। और ऐसा भी नहीं है कि ये एक पहला केस है, it is not the first case. रोज ना जाने कितने ऐसे केसेस होते हैं, उन्हें दबा दिया जाता है। अगर आप मेडिकल फील्ड में नहीं हैं, जो मेडिकल प्रोफेशन में है, जो डॉक्टर्स हैं, मेडिकल कॉलेज के अंदर क्या टॉक्सिक कल्चर है, ये कभी बाहर नहीं निकल पाता। अंदर में क्या हो रहा है, नहीं हो रहा है, किसी को कुछ पता नहीं चल पाता। मेडिकल कॉलेजेस के अंदर में टॉक्सिक कल्चर के बारे में बहुत दिन से बातचीत हो रही है। ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे डॉक्टर ध्रुव चौहान हैं, वो हमेशा इसके बारे में अपडेट करते रहते हैं, ट्वीट करते रहते हैं। It is not first time. हमेशा मेडिकल प्रोफेसर्स के अगेंस्ट, मेडिकल प्रोफेशनल्स के अगेंस्ट, डॉक्टर्स, नर्सेज और अदर मेडिकल स्टाफ्स के against physical torture, mental torture, in fact sexual tortures, ये सब बहुत कॉमन है मेडिकल फील्ड में। एक रिपोर्ट के according 75% of the doctors in India face physical violence, यानी कि भारत में जितने भी डॉक्टर्स हैं उनमें से 75% डॉक्टर्स हैं ऐसे जो लाइफ में कभी ना कभी फिजिकल वायलेंस सफ़र करते हैं। मेंटल वायलेंस तो छोड़ ही दीजिए, मेंटल वायलेंस तो सब के सब सफ़र कर रहे हैं, फिजिकल वायलेंस भी सफ़र करते हैं। आज़ादी के 78 साल के बाद भी जब एक फीमेल रेप विक्टिम को इंसाफ दिलाने के लिए, उनके जस्टिस के लिए हमें लड़ना पड़ रहा है, हमें गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोलना पड़ रहा है, हमें नेशन वाइड प्रोटेस्ट करना पड़ रहा है, जब यहाँ पर संदीप घोष जैसे प्रिंसिपल हैं जो कि ऐसे लॉजिकल स्टेटमेंट्स देते हैं, ऐसे रेपिस्ट और ऐसे मर्डरर्स हैं जो कि रेप और मर्डर करके बिंदास जाकर पुलिस बैरक में सो जाते हैं, इसके बाद भी do you think are we really independent?